तो हेलो माय डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel AKC technical classes में, learn to lead with AKC technical classes. तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हमारा ऐप आ चुका है जो कि स्पेशली diploma स्टूडेंट के लिए है और आगे भी कुछ और स्ट्रीम उसमें जोड़े जाएंगे। तो आप लोग उसको अच्छे से जल्दी से जल्दी डाउनलोड करो और वहाँ जो आपके मतलब यानी कि जो आपके लिए अच्छा हो वो कोर्स परचेज करो और उससे प्रिपरेशन करो ताकि आपके अच्छे मार्क्स आएँ। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छा होना है। तो ये है Electrical Engineering, electronics engineering के लिए है और इसका सब्जेक्ट है Electrical Engineering फर्स्ट, ठीक। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको अच्छे मार्क्स दिलाने के काम आ सकते हैं। तो अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, आणविक संरचना के आधार पर, ठीक। रुक जाइए, हमें अब इसका लेंथ जो है छोटा कर लेते हैं। आणविक संरचना के आधार पर, हाँ तो क्वेश्चन है, आणविक संरचना के आधार पर पदार्थों का वर्गीकरण के तथा सॉरी वर्गीकरण को वर्गीकरण करें, ठीक, तथा प्रत्येक को विस्तार से वर्णन करें, ठीक। आणविक संरचना के आधार पर यानी कि आणविक संरचना के आधार पर आपको पदार्थों का वर्गीकरण करना है। पदार्थों का किस प्रकार वर्गीकरण करना है, जैसे कि चालक हो गया, कंडक्टर हो गया, ठीक, इंसुलेटर हो गया, और भी जैसे इंसुलेटर हो गया, सेमीकंडक्टर, ये तीन तीन प्रकार के पदार्थ आपके पास हैं। इनको आपको आणविक संरचना के आधार पर डिवाइड करना है और इनको प्रत्येक को अच्छे से डिस्क्राइब करना है, ठीक। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं, यहाँ पे दिखा है विस्तार से प्रत्येक को वर्णन के पहले इनका डिस्क्रिप्शन समझाना है आपको, कैसे मतलब डिवाइड करेंगे इनको, और उसके बाद इनको अच्छे से एक एक पार्ट को, जैसे सेमीकंडक्टर समझा दीजिए, कंडक्टर समझा दीजिए, इंसुलेटर, सबको अलग अलग से डिस्क्राइब कर दीजिए, जिससे आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे, ठीक। तो चलते हैं कुछ छोटे टॉपिक, इधर भी कुछ छोटे टॉपिक भी हैं, उनको भी देख लेते हैं। जैसे कि देखिए सेकंड नंबर आपका क्वेश्चन जो है, भंवर धाराएं क्या होती हैं, एडी करंट। ये ट्रांसफार्मर में भी पाई जाती है, कभी ट्रांसफार्मर में जो हानियाँ होती हैं उसमें से एक हानियाँ हैं, हानि है, और आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा, भंवर धाराएं क्या होती हैं और इससे निपटने के तरीके, मतलब इसको कैसे कम किया जा सकता है, ये भी पढ़ लीजिएगा। यहाँ हमने लिखा नहीं है लेकिन इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, प्रतिरोधकता तथा चालकता पर प्रकाश डालिए। यहाँ पे आप इसका मतलब ये है क्वेश्चन का, प्रतिरोधकता और चालकता। देखिए प्रतिरोधकता और प्रतिरोध, इसमें बहुत ही अंतर होता है, आप लोग इसमें समानता ना देखिएगा, ठीक। तो प्रतिरोधकता और चालकता पर प्रकाश, आप इन दोनों को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इनका फार्मूला भी होता है, उनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। उसमें एग्जाम्पल मतलब जब इसका डिस्क्रिप्शन दीजिएगा तो उसमें फार्मूला भी लिख दीजिएगा, जिससे आपके अच्छे नंबर हो जाएं, ठीक है। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है प्रतिरोधकता। देखिए, प्रतिरोधकता तथा चालकता को प्रभावित करने वाले कारकों को बताइए। अब यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि वहाँ एक बार पूछा गया प्रतिरोधकता और चालकता पर प्रकाश डालिए, और यहाँ पूछ रहा है उनको प्रभावित करने वाले कारक। जी हाँ, बिल्कुल। हाँ, तो अब इनको प्रभावित करने वाले कारक, जैसे मान लीजिए कोई कंडक्टर है, ठीक, जब इसका टेम्परेचर बढ़ता है तो इसका जो रजिस्टिविटी होती है यानी कि प्रतिरोध होता है वो घटता है, सॉरी बढ़ता है, ठीक, कंडक्टर का। लेकिन अगर ये सेमी कंडक्टर होगा तो उसका रजिस्टिविटी घटेगा। यही आप लोगों को समझाना है कि यहाँ देखिए एक आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, इंडक्टर और सेमी कंडक्टर, इन दोनों के टेम्परेचर को अगर टेम्परेचर को अगर बढ़ाया जाता है तो इनकी रजिस्टिविटी घटती है। लेकिन अगर आप किसी कंडक्टर की टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो इसकी रजिस्टिविटी जो है, टेम्परेचर को अगर बढ़ाएंगे तो इसकी रजिस्टिविटी बढ़ती है, ठीक। और दूसरी बात, ऐसा क्यों होता है? ये सब होता है टेम्परेचर कोफिशिएंट के नाते, ठीक। तो आप लोग ऐसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा टेम्परेचर कोफिशिएंट, और भी बहुत सारे कारक हैं जो कि प्रतिरोधकता और चालकता को प्रभावित करते हैं। इन सबको अच्छे से लिख के हेडिंग वाइज, और ध्यान रहे आप लोग हेडिंग इंग्लिश में ही लिखिएगा और हर एक हेडिंग को बोल्ड लेटर में लिखिएगा, बोल्ड यानी कि गाढ़े अक्षरों में, और उसको अच्छे से डिस्क्राइब करिए। जहाँ तक हो सके आप लोग अपने डिस्क्रिप्शन में कुछ जो वर्ड होते हैं उनमें इंग्लिश के कुछ वर्ड को सम्मिलित कीजिए, जिससे कि एग्जामिनर के ऊपर अच्छा इफेक्ट जाए, ठीक। जब आप लोग इंग्लिश ज़्यादा लिखने की कोशिश करेंगे तो आगे आपके लिए भी अच्छा होगा और एग्जामिनर भी समझेगा कि हाँ बच्चा पढ़ने में अच्छा इंग्लिश जानता है, नंबर नहीं कटेगा, ठीक। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है लौह चुंबकीय पदार्थों के वर्गीकरण को उदाहरण सहित समझाइए, ठीक। लौह चुंबकीय पदार्थों का जो वर्गीकरण है उसको आपको उदाहरण सहित समझाना है। पहले उसका वर्गीकरण समझा दीजिएगा, ठीक, फिर उन सबका एक एक उदाहरण दे दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, six number question. Six number question कहता है लौह चुंबकीय पदार्थों का शैथिल्य लूप बनाकर व्याख्या कीजिए। हिस्टेरिसिस लूप बना दीजिएगा, शैथिल्य लूप, और उसको अच्छे से व्याख्या कर दीजिएगा। आप लोग देखे होंगे कहीं पे वहाँ पे चित्र बना होता है ऐसे, सॉरी ये गलत बन गया है, ये ऐसे फिगर आप लोगों ने देखा होगा, इस कुछ इस तरह का होता है लेकिन कुछ मोटा होता है, ठीक। तो वो आपका शैथिल्य लूप होता है, ठीक, वो ऐसे ग्राफ में बना होता है। तो ये आपको समझाना होता है, ठीक। तो आप लोग ये अच्छे से पढ़ लीजिएगा, चाहे गूगल से पढ़ लीजिएगा, चाहे विद्या से, किसी से, जो आपके लिए कंफर्टेबल हो, ठीक। आपको जहाँ समझ में आए वहाँ से अच्छे से पढ़िएगा आप, ठीक है। तो चलिए हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका क्या कहता है, विभिन्न प्रकार के चुंबकीय पदार्थों की व्याख्या कीजिए। अब देखिए ऊपर आपको बताया गया था चुंब लौह चुम मतलब लौह चुंबकीय पदार्थों का चुंबकीय पदार्थों का वर्गीकरण कीजिए। यहाँ पे देखिए आपका आधा आंसर तो क्वेश्चन में मैंने बता दिया, लौह चुंबकीय पदार्थ, अनुचुंबकीय पदार्थ, प्रतिचुंबकीय पदार्थ, ये तीन प्रकार के चुंबकीय पदार्थ होते हैं, ठीक। इन सबको व्याख्या व्याख्या करना, इन सबको डिस्क्राइब करना है आपको अच्छे से, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है जो कि मतलब लगभग बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप स्टार लगा लीजिए मेरी माने तो, ठीक। क्या है, किरचॉफ के नियम को उचित उदाहरण देकर समझाइए। किरचॉफ का कितना नियम था, दो नियम था, केसीएल और केवीएल, दोनों आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक। किरचॉफ करंट लॉ और किरचॉफ वोल्टेज लॉ, ठीक। आप देखिए नौ नंबर क्वेश्चन, संधारित्र के आवेशन तथा निरावेशन को समझाइए। मतलब इसमें चार्जिंग और डिस्चार्जिंग का प्रोसेस को समझाना, ये बहुत लंबा क्वेश्चन है। आ, मतलब इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, हो सकता है आ जाए, कई बार से पूछा नहीं गया है, हो सकता है इस बार पूछा जा सकता है। तो आप लोग इसको मतलब हल्के मत लीजिएगा कि कई बार पूछा नहीं गया तो इस बार नहीं पूछा जाएगा, ठीक। आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा अच्छे से। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, सीसा संचायक सॉरी सीसा अम्ल बैटरी संरचना का वर्णन कीजिए, यानी कि lead acid battery. Lead acid battery की संरचना, उसमें क्या क्या होता है। जैसे देखिए एक आता कंटेनर आता है, उसमें सेपरेटर होता है, सेपरेटर के बाद उसमें प्लेट्स होते हैं और उसके कुछ इलेक्ट्रोड होते हैं, कैथोड होते हैं, क्या क्या किस मटेरियल से बने होते हैं, ये सब आपको समझाना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए अब हर पेपर में आपको मिलता है कि जैसे लिखा रहता है निम्न पर टिप्पणी लिखिए, तो जैसे ये सब आपके एक छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जिन पे दे देता है शॉर्ट नोट्स लिखने के लिए। शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स आप तो जानते हो, संक्षिप्त टिप्पणी, ठीक। तो ये देखिए परावैद्युत सामर्थ्य पे आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसका संक्षिप्त टिप्पणी में क्या होता है, हल्का फुल्का उसका डिफिनेशन लिख लीजिए और उसको डिस्क्राइब कर दीजिए, ये हो गया आपका संक्षिप्त टिप्पणी, ठीक। तो अगला क्या है, हाँ तो नेक्स्ट है हमारा परावैद्युतांक। परावैद्युतांक क्या होता है आप लोग पढ़ लीजिएगा। परावैद्युतीय हानियाँ, ठीक। और अगर आप लोग चाहें तो इसको दूर करने के दूर करने के उपाय भी पढ़ लीजिएगा तो अच्छा होगा आपके लिए, ठीक। और उसके बाद आता है आर एम एस वैल्यू, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, इसका इसका मतलब इसका नाम होता है full form root mean square value, ठीक। और उसके बाद आप लोग पढ़ लीजिएगा, देखिए अध्यारोपण का सिद्धांत, सुपरपोजिशन थ्योरम, थेवेनिन थ्योरम, ये सब आपको पढ़ना होगा। ये सब टिप्पणी है, इस पर आप लोगों को शॉर्ट नोट्स लिखने को दे सकता है, ठीक। उसके बाद question number twelve, question number twelve में ऊर्जा स्तर के आधार पर, यानी कि एनर्जी बैंड, एनर्जी लेवल के आधार पर पदार्थों का वर्गीकरण कीजिए। मतलब इसमें एनर्जी लेवल होता था, आप लोग पढ़े होंगे कंडक्शन बैंड और कोवैलेंस बैंड, ये सब ईसीडी में भी आप लोग पढ़े होंगे। तो वही वाला यहाँ दिखाना कि मतलब एनर्जी लेवल के आधार पर तीन बैंड होते हैं, एक फॉरबिडन बैंड होता है, कंडक्शन बैंड, इन दोनों के बीच में जो एनर्जी लेवल होता है, जैसे सात इलेक् जीरो दशमलव सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, जीरो दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, ये सब आपको लिखना होगा, किसके लिए जीरो दशमलव सात होता है, किसके लिए जीरो दशमलव चार होता है। तो ये सब आपको लिखना है कि मतलब उसके आधार पर यहाँ पे पदार्थों का वर्गीकरण करना। पदार्थों का वर्गीकरण तीन में ही होगा, कंडक्टर, इंसुलेटर और सेमीकंडक्टर, इन तीनों में होना, ये सब आपका कॉमन है। मतलब एक क्वेश्चन तैयार करेंगे, आपका कई क्वेश्चन तैयार होगा। परमाणविक संरचना के आधार पर आपको डिवाइड करना है और एनर्जी लेवल पे डिवाइड करना है। एनर्जी लेवल पे आप लोग एनर्जी लेवल का फिगर बना देंगे, परमाणविक संरचना पे परमाणविक संरचना का फिगर बनाएंगे, बाकी डिफिनेशन तो सबका सेम ही है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तापना में प्लास्टिक पर संक्षिप्त टिप्पणी दे। इसको आप लोग मतलब एक बार देख लीजिएगा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप लोग इसको प्लास्टिक वाले जो पार्ट हैं इनको आप लोग केवल देख लीजिएगा एक बार ज़रूर, थोड़ा सा ज़्यादा इनको ज़्यादा प्रेशर से इनको देने की ज़रूरत नहीं, इन दोनों को ज़्यादा प्रेशर देने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आप लोग एक बार देख लीजिएगा। और हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर लगने वाले बल का व्यंजक लिखिए, ठीक। चुंबकीय क्षेत्र में किसी धारावाही चालक है तो आप लोग इंटर में भी पढ़े होंगे, जो लोग इंटर में नहीं पढ़े हैं वो लोग तो पक यहाँ आके पढ़े होंगे, और जो लोग इंटर में पढ़े हैं वो लोग दो बार पढ़े होंगे, तो उनको तो लिखना बिल्कुल, उनको तो आना चाहिए, ठीक, उनको रिवीजन केवल करना है एक बात कहें तो। और जो लोग यहाँ आके पढ़े हैं उनको भाई पढ़ना तो पढ़ना ही है, ट्रेड प्रिपेयर अच्छे से करना है, ठीक। तो ये आप लोग उसका फार्मूला देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, संधारित्र क्या होता है? ये तो अच्छे से पता होगा। कैपेसिटर क्या होता है यार, Electronics Engineering के छात्र हो, आप लोगों को कैपेसिटर नहीं पता होगा तो क्या पता होगा, हैं? इसके कितने प्रकार होते हैं सबको अच्छे से, अगर आपको उसका मतलब डिफिनीशन नहीं आता है जितने प्रकार हैं, केवल नाम आता है तो केवल नाम ही लिख दीजिए, और अगर आता है डिफिनीशन तो नाम लिख के हल्का हल्का उसका डिफिनीशन कर दीजिए, अच्छे से नंबर मिल जाएंगे, ठीक।
उसके बाद आता है आपका मीन वैल्यू क्या होती है, इसको भी आप लोग अच्छे से, मतलब ये तो छोटा आपका छोटा सा आंसर होगा इसका, मीन वैल्यू का क्या होता है, मध्यम मध्यमान वैल्यू क्या होती है, ठीक। और उसके बाद देखिए लास्ट, और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही है, दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा में अंतर बहुत ही आसान है। दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा में अंतर, दिष्ट धारा अल्टरनेटिंग करंट जो कि बदलती, इसका साइनसोइडल ग्राफ होता है, दिष्ट धारा का ऐसे होता है, और सॉरी प्रत्यावर्ती धारा का, और दिष्ट धारा का स्क्वायर वेव होता है, ठीक। जब माइनस में चलती है तो केवल माइनस में चलती है और प्लस में चलती है प्लस। दिष्ट धारा कहें तो प्लस माइनस वो जीरो और वन वाली हिसाब हिसाब लगेगा यहाँ पे, ठीक। और प्रत्यावर्ती में तो आप लोग जानते ही हैं ऐसे ऐसे चलेगा, ठीक, ऐसे चलेगा, ये प्रत्यावर्ती धारा में होता है। तो आप लोग अच्छे से इसका मतलब फिगर बना के भी ये वाला अगर आप डिस्क्राइब कर देते हैं तो अच्छा नंबर आप लोगों को मिल जाएगा। तो आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे लगे, आप लोग अच्छे से तैयार कीजिए, आप लोगों का एग्जाम नज़दीक है और बैक से बचना है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना है, तो पढ़ते रहिए। Learn to lead with AKC technical classes, और हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए और सारे कोर्स जो है आपके मतलब के हों तो इसको ख़रीद लीजिए, ठीक है, पढ़ते रहिए।